Subscribe to our YouTube channel and press the bell icon to get the latest updates.
नमस्कार दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि आजकल कोई भी videos इंटरनेट पर इतना ज़्यादा वायरल हो जा रही है कि उस वायरल वीडियो के बाद लोग जो है काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हो जा रहे हैं और पॉपुलर होने के बाद इस प्रकार से वो इस कदम रख रहे हैं कि वो एक स्टार के तौर पर, एक जाने माने पहचाने चेहरा के तौर पर इंडस्ट्री में भी कहीं ना कहीं छलांग लगा लेते हैं। कुछ ऐसे ही एग्जाम्पल आपके सामने बहुत सारे ऐसे देखे होंगे जो कि रातों रात स्टार बन जाते हैं और उनकी जो सुर्खियां है वो चारों तरफ तो होती है, प्लस सोशल मीडिया पर वो चीज़ें ट्रेंड करने लगती है। कुछ समय पहले की बात है कि स्टेशन पर गाने वाली Ranu Mondal ने अपने एक गाने से बॉलीवुड इंडस्ट्री में कदम रख लिया और उनका एक गाना वायरल हुआ था जो कि लता मंगेशकर का था और वो गाना गा रही थी जो कि स्टेशन पे था और गाना का नाम था एक प्यार का नगमा था। ये गाना जो है सोशल मीडिया पर इतना ज़्यादा वायरल हुआ, इतना तेज़ी से वायरल हुआ कि Ranu Mondal फर्श से उठकर अर्श पर कब पहुंच गई ये किसी को अंदाज़ा ही नहीं चला। दोस्तों यही है सोशल मीडिया का कमाल और सोशल मीडिया पर अगर आप काम करते हैं तो आपकी कब किस्मत चमक जाए ये खुद आपको भी नहीं पता है। अगर हम Ranu Mondal की बात करें तो Ranu Mondal जो है कोलकाता की रहने वाली हैं और एक प्यार का नगमा लता मंगेशकर के गाने के बाद से वायरल हो गई थी। जैसे ही वायरल हो गई तो उसके बाद से बॉलीवुड से कई सारे उनके लिए फ़ोन कॉल्स, बहुत सारे मैसेजेस आने लगे कि बॉलीवुड इंडस्ट्री में Ranu Mondal को एंट्री कराया जाए। वहीं अगर हम बात करें तो फरिश्ता बनकर जिस तरीके से Himesh Reshamiya ने Ranu Mondal के लिए बनकर आए थे, इसके बाद से Ranu Mondal की जो एंट्री थी वो सुपरस्टार सिंगर में थी। सुपरस्टार के सिंगर के शो, स्टेज शो पे जब Ranu Mondal गई तो उनके जैसे ही मुंह से आवाज़ निकली, लोगों का दिल को जीत लिया। इसके बाद से वो भी वीडियो काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हुए थे। अगर हम बात करें उस शोज के तो उस शोज के जो जज थे वो Himesh Reshamiya थे। Himesh Reshamiya जब Ranu Mondal के इस गाने को सुने तो वो काफ़ी ज़्यादा उससे प्रभावित हुए और उसे काफ़ी ज़्यादा खुश हुए। उसके बाद से उन्होंने उसी मन से फैसला ले लिया कि Ranu Mondal जो है हमारी आगामी फिल्म यानी कि हीर, जो फिल्म है उनका हैप्पी हार्डी एंड हीर, उसमें Ranu Mondal को गाना गाया जाए। तो उन्होंने Ranu Mondal के लिए ऑफ़र दिया और Ranu Mondal भी तैयार हो गई और Ranu Mondal ने Himesh Reshamiya के लिए एक गाना गाया था जो कि काफ़ी ज़्यादा सोशल मीडिया पर वायरल हुआ था और वो गाना का नाम था तेरी मेरी कहानी। इसके बाद भी और भी गाना उसमें गाए थे। लेकिन आपके जहन में एक सवाल आता होगा कि आखिरकार उस गाने के लिए Himesh Reshamiya ने Ranu Mondal को कितने फीस दिया था या फिर रानू मंडल ने Himesh Reshamiya के फिल्म में गाने के लिए कितने पैसे ली थी। एक रिपोर्ट्स के मुताबिक अगर हम बताएं तो Ranu Mondal को Himesh Reshamiya ने उस गाने के लिए 6 से 8 लाख रुपए के बीच में उनको दिया था, प्लस उनके आने जाने का खर्चा, रहने का खर्चा भी Himesh Reshamiya ने ही दिया था। हालांकि ऐसा भी कहा जा रहा था कि Ranu Mondal जो थी इतने पैसे देखी नहीं थी और Ranu Mondal ने कहीं ना कहीं Himesh Reshamiya को भगवान का दर्जा देते हुए कहा कि आपने मुझे मौका दिया है और हमें इस पैसे की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे लोग थे, बहुत सारे की प्रतिक्रिया थी और बहुत सारे लोगों के अंदर विचार आ रहा था कि आखिरकार जो है Ranu Mondal जो पहली गाना गाई थी Himesh Reshamiya का, तो Himesh Reshamiya से कितना लाख रुपए ली थी। आज मैं जानकारी आप लोगों के बीच इसलिए शेयर कर रहा हूं क्योंकि आज Himesh Reshamiya का जन्मदिन है और जन्मदिन को सफल बनाने के लिए, जन्मदिन के यादगार बनाने के लिए कहीं ना कहीं Ranu Mondal का अगर जिक्र किया जाए तो Himesh Reshamiya को भी एक अलग सा महसूस होगा। न्यूज़ रूम से NewsLIVE की रिपोर्ट।